गुड मॉर्निंग आज हम लोग देखेंगे प्रमुख ऋग्वैदिक देवता। जैसे सोम को क्या बोल, सोम किस चीज़ के देवता थे, मरुत किसके थे, उषा, पूषन, अरण्यानी और ध्याव, ये कौन कौन से देवता थे, इसको देखेंगे। और फिर इसके बाद देखेंगे कुछ दर्शन को देखेंगे और उनके प्रतिपादक कौन थे, जैसे सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय, वैशेषिक, पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा। ठीक है तो इनके हम लोग दर्शनों को देखेंगे। बहुत सारे दर्शन दर्शन है, लेकिन छह दर्शन जो है ना हम लोग अभी पढ़ लेंगे तो हमारा काम जो है वो चल जाएगा या इतना हो जाएगा जो हम ठीक ठाक कर सकें। चलिए, अगर आपने कुछ के आंसर्स अगर आपको मालूम है तो बढ़िया है, तो कमेंट बॉक्स में भर दीजिए इसको उत्तर को। चलिए आगे हम लोग शुरुआत करते हैं। जैसे सोम है, सोम जो है प्रमुख ऋग्वैदिक ऋग्वैदिक देवता हैं। इसमें सोम, सोम किस चीज़ के देवता हैं? देखिए, सोम है वनस्पति के देवता, वनस्पति के देवता, ठीक है ना। एग्जामिनर जो है ना आपको कंफ्यूज करने के लिए काफ़ी कुछ डाल सकता है। जैसे सोम को बता देगा सुरा के देवता, सुरा यानी शराब के देवता, है ना, क्योंकि सोमरस, सोमरस काफ़ी प्रचलित रहा है। तो एग्जामिनर कई तरह से आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा, लेकिन एक चीज़ पे टिके रहिएगा। सोम जो होता है ना, एक लता होती है, लंबी लंबी करके लता होती थी, उसी से सोमरस निकलता था। और सोमरस जो होता था ना, उससे क्या है, नशा होता था। तो उस समय सोमरस काफ़ी नामी था। अभी भी कई बार है ना सोमरस का नाम लोग सुनते हैं, या धारावाहिकों में भी आप देखते होंगे सोमरस। तो सोम जो है ना वो क्या है, वनस्पति के देवता हैं। अब बात करते हैं मरुत। मरुत कौन है? आंधी के देवता, आंधी के देवता। मरुत क्या है? आंधी के देवता हैं। मरुत किस चीज़ के देवता हैं? आंधी के। उषा, उषा किस चीज़ की देवता है? उषा है प्रगति एवं उत्थान की देवी है, उत्थान की देवी, प्रगति एवं उत्थान की देवी है, ठीक है ना। कौन है वो? उषा, प्रगति एवं उत्थान की देवी उषा। सुबह को भी उषा बोलते हैं ना, सुबह से भी तो प्रगति और उत्थान का बोध होता है। तो प्रगति एवं उत्थान की देवी कौन है? उषा। अब पूषन की बात करते हैं। पूषन कौन है? ये है पशुओं के देवता। पशुओं के देवता कौन है? पूषन। वर्तमान जो है भोले शंकर है ना, उनसे इनकी कोई साम्यता बनती है। पुराने समय में जो शूद्र लोग खास करके थे वो पूषन को ज़्यादा पूजते थे, क्योंकि वो ज़्यादा जो है वो पालक थे, पशुपालक थे, और लोग भी पूजते थे पूषन को। पूषन वैसे सर्वव्यापी देवता थे, उन्हीं का रूपांतरण जो है ना यहाँ पर वर्तमान समय में जो है भगवान शिव के रूप में हो गया है। अब बात करते हैं अरण्यानी। अरण्यक किसको बोलते हैं? जंगल को बोलते हैं। तो अरण्यानी किसको बोलते थे? जंगल की देवी, जंगल की देवी। भाई अरण्यानी किसको बोलते थे? जंगल की देवी, है ना। अब इसके बात करते हैं ध्यौ। ध्यौ किस किस चीज़ के देवता थे? ये थे आकाश, आकाश के देवता। ये क्या सबसे प्राचीन है, ये सबसे एंशियंट यही है। कौन? ध। ये कौन है? आकाश के देवता हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे चलिए इसको रिपीटेशन में भी बात करेंगे और कुछ एक मेंस का भी क्वेश्चन के ऊपर में हम लोग हल्का सा डिस्कशन कर लेंगे। अब देखते हैं दर्शक और प्रतिपादक। सांख्य का किसने, योग के कौन थे, न्याय के कौन थे, वैशेषिक, पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा। सांख्य दर्शन जो है ना वो काफ़ी चर्चाओं में रहता है और ये हमेशा एग्जाम में लगभग लगभग पूछ लिया जाता है। सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो ये थे कपिल मुनि। सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? ये थे कपिल मुनि। अब बात करते हैं योग के। सांख्य के कपिल मुनि। योग दर्शन के कौन से प्रतिपादक थे? तो योग के थे पतंजलि। भाई ये भी बहुत आराम से याद रहेगा, बाबा रामदेव का ब्रांड है पतंजलि। और बाबा रामदेव का तो क्या ब्रांड रहेगा, बाबा रामदेव ने पतंजलि का नाम वहाँ से उठा लिया है। और योग हमेशा करते रहते हैं तो योग के पतंजलि भूलेंगे नहीं। अब बात करते हैं न्याय के। न्याय के कौन है? तो ये है गौतम ऋषि, गौतम ऋषि, ठीक है ना, गौतम ऋषि, ये है न्याय के। अब बात करते हैं वैशेषिक की। वैशेषिक के हैं कणाद मुनि, वैशेषिक के कणाद मुनि हैं। अब बात करते हैं पूर्व मीमांसा। पूर्व मीमांसा के हैं जैमिनी। और उत्तर मीमांसा, उत्तर मीमांसा के हैं वदरायन, वदरायन, ठीक है, ये हैं किसके? उत्तर मीमांसा के। इसको घोट लीजिए, जैसे भी आपको घोटना हो इसको घोट लीजिए, क्योंकि कई बार योग जो है ना वो मैचिंग में पूछा जा सकता है और बहुत एग्जाम में पूछा गया है, बार बार पूछा जाता है। एंशिएंट से जो क्वेश्चंस बनते हैं ना उनमें से ये सब आसान क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि एंशिएंट से अगर ज़्यादा लेंदी क्वेश्चन बनते हैं तो उसका जवाब तो कोई कितना भी एंशिएंट पढ़ ले वो दे नहीं सकता है, ठीक है। तो एक बार इसको रिपीट करते हैं ऊपर से। प्रमुख ऋग्वैदिक देवता की बात करें, सोम वनस्पति के देवता, मरुत आंधी के देवता, उषा प्रगति एवं उत्थान की देवी, पुसन पशुओं के देवता, अरण्यानी जंगल की देवी, ध्यौ आकाश के देवता, ठीक है ना। यहाँ याद रह जाएगा, अगर नहीं याद हो खूब रिपीट कर लीजिए, तीन चार बार रिपीट कर लीजिए, थोड़ा बहुत उसको माइंड मैपिंग मैपिंग करके दिमाग में एडजस्ट कर लीजिए, हो जाएगा। अगला देखते हैं दर्शन और प्रतिपादक। सांख्य कपिल मुनि, योग पतंजलि, न्याय गौतम ऋषि, वैशेषिक कणाद मुनि, पूर्व मीमांसा जैमिनी, उत्तर मीमांसा बादरायण, ठीक है। तो ये सब हो गए।
सारे ही जो है हो गए। अब इसमें एक चीज़ था कि जो प्रमुख ऋग्वैदिक देवता थे उसमें से क्या ये आज भी कितने देवी देवता जो है आज भी प्रासंगिक हैं या दिखाई दे रहे हैं, ये बताइए हमें कि ऋग्वैदिक देवता से आज के देवताओं का कुछ जो है चरित्र वो बदला है या फिर वही है। दूसरा चीज़, एक और क्वेश्चन आया था यूपीएससी में। यूपीएससी का एक बहुत अच्छा क्वेश्चन था कि प्राचीन समय में प्राचीन समय के ग्रीक देवी देवता और भारतीय देवी देवताओं में क्या समानता है और अभी के परिप्रेक्ष्य में देखें तो उनमें किस तरह का जो अंतर जो है वो दिखाई देता है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन तो मुझे पूरी तरह से याद नहीं है, लेकिन कुछ बेसिक टर्म्स में बता देता हूँ। देखिए, प्राचीन ग्रीक में भी जो है ना इसी तरह के देवी देवता थे जिस तरह की भारत में है। यानी कि जैसे डर है, डर के लिए फोब्स का देवता बना दिया, या फिर उन्होंने अलग अलग मौसम के अनुसार से, जैसे अपने यहाँ भी पवन देव हैं हवा के देवता, इस तरह अग्निदेव हैं अग्नि के देवता, उस तरह उन्होंने वहाँ पर भी देवताओं को उन्होंने अपने यहाँ बना रखा था। और ये तो समानता हो गई कि जो जिस तरह के देवी देवता हमने अपने यहाँ बनाए उसी तरह के ग्रीक लोगों ने भी अपने यहाँ देवी देवता बनाए। लेकिन फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि ग्रीक लोगों ने अपने देवी देवताओं को फिर बाद में एक तरह से रिजेक्ट कर दिया। अब वहाँ पे उन उस उन्हीं देवी देवताओं की या उसी रूप में पूजा पाठ नहीं होती है, उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया, हटा दिया, खारिज कर दिया। लेकिन भारत में हज़ारों साल बाद भी हम उसी रूप में देवी देवताओं की, लगभग उसी रूप में देवी देवताओं की पूजा करते हैं और दुर्भाग्य से उन्हीं देव देवी देवताओं के रूप में तो कई बार लड़ भी लेते हैं, ठीक है ना। तो ये सब कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखने चाहिए। बाकी तो अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के ख्याल से इसको रट लीजिए, ये बहुत काम की चीज़ें हैं, है ना। यहाँ से बाहर चीज़ें आने के बहुत ज़्यादा कम चांसेस हैं और आएंगे भी यहाँ से बाहर के तो भी आप एलिमिनेशन टेक्निक से उन सब चीज़ों को, एक्स्ट्रा चीज़ों को एलिमिनेट करके आराम से सही उत्तर तक पहुँच जाएंगे। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।